नमस्कार प्यारे बच्चों, कक्षा आठ की कार्यपुस्तिका के अगले भाग में आपका स्वागत है। अगले भाग में है हमारा प्रश्न नंबर सात, जिसमें संख्या रेखा से संबंधित हमारे प्रश्न ज़्यादा आएंगे। तो पहले देखते हैं क्या है ये। नीचे दी गई संख्या रेखा में ए से लेकर आई बिंदु तक के बीच की दूरी को आठ समान भागों में बांटा गया है। मैं थोड़ा पेज इधर कर लेती हूँ। हाँ, ये समान ही है, थोड़ा सा ये बाई चांस भाई यहाँ से आ, मिट गया है। तो आठ समान भागों में बांटा गया है। पहले तो आप ये समझो कि संख्या रेखा होती क्या है। किसी भी रेखा पर, ये मैंने एक रेखा ले ली, इसके बिल्कुल बीचों बीच मैंने अगर जीरो ले लिया तो इससे जितना मैं आगे जाऊंगी, मैं मान लीजिए मैं यहाँ जीरो पर खड़ी और मैं एक कदम आगे जाती हूँ तो एक, फिर दो, फिर तीन, फिर चार, फिर पाँच, इस प्रकार आगे आगे हम चलते रहेंगे। इसी प्रकार बराबर दूरी पर जब मैं पीछे की तरफ जाती हूँ तो माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, तो इस प्रकार हम इन संख्याओं को जब एक रेखा पर दिखाते हैं तो वो रेखा हमारी क्या बन जाती है, संख्या रेखा या नंबर लाइन। अब ये कहता है कि ए से लेकर आई, ये तो आई है, ए है और ये आई है, और इनके बीच की दूरी को आठ समान भागों में बांटा गया। आप देख सकते हो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ। मैंने रेड कलर से ये आठों भाग आपको हाईलाइट करके दिखा दिए हैं। तो अब ये कहता है कि ऊपर दिखाए गए अनुसार एक संख्या रेखा बनाओ। तो मैं यहाँ अब एक संख्या रेखा बनाती हूँ। आप देखें ज़रा कि ए को मैंने जीरो मान लिया, ए के स्थान पर, ए के स्थान पर मैंने जीरो ले लिया और आई के स्थान पर मैंने एक ले लिया और मैंने कर दिए इसके आठ समान भाग। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और भाई यहाँ ये है एक आपका, इसको भूल जाओ, इसको भूल जाओ, ठीक है, ये नहीं है, यहाँ तक एरो लगा देते हैं, यहाँ पर हम इस पर एक एरो लगा देते हैं। तो ये हमारा ए हो गया। देखो ना बीच में डंडे कितने हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, और ये हमारा वन हो जाता है और ये जीरो हो जाता है। तो इस तरह से हमने संख्या रेखा बना ली। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। इसको मैं संख्या रेखा को हटा देती हूँ, मैं उसी से आपको सवाल समझाऊंगी कि ये मेरा हो गया जीरो और ये मेरा हो गया एक, ठीक है। प्रश्न नंबर एक क्या कहता है, ए तथा आई के बीच की दूरी का एक बटा दो, एक बटा दो का मतलब होता है बेटा जी आधा, किस बिंदु से व्यक्त हो रहा है। देखो बड़े ध्यान से देखना है, ए से आई तक कितने डंडे हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ डंडे हैं और इनका आधा निकालना है। तो नौ का आधा का मतलब चार डंडे एक तरफ छोड़ दो, ये भी छोड़ दो, ये भी छोड़ दो, ये भी छोड़ दो और ये भी छोड़ दो, और इधर से ये, ये, ये और ये। तो ये जो बीच में ई बिंदु है ये बिल्कुल बीचों बीच है, फिर देखें जो ई बिंदु है इससे इतनी ही दूरी तो इधर है, एक दो तीन चार इससे इधर है, और एक दो तीन और चार ही इससे हिस्से इस तरफ आ रहे हैं। तो जो ई बिंदु है वो हमारे एक बटा दो को दर्शा रहा है। तो यहाँ हमारा इस फिलअप में आ जाएगा बिंदु ई। आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न पर, ई और आई के बीच की दूरी, ध्यान देना है। पहला बिंदु है ई, पहला बिंदु हमने लेना है ई, दूसरा बिंदु हमने लेना है आई, और उनके बीच की दूरी के एक बटा चार पर कौन सा बिंदु है। कहाँ कहाँ से लेना, ध्यान देना है भाई आपने, ई लेना है और आई लेना है, और उनका एक चौथाई लेना है, वन फोर्थ। तो ये चार बराबर हिस्से हो रहे हैं, एक दो तीन चार, तो ये हिस्सा होगा एक बटा चार, ये हिस्सा होगा दो बटा चार, ये हिस्सा होगा तीन बटा चार और ये होगा चार बटा चार। कैसे समझो, मान लो भाई ये ई है, चॉकलेट है, ये ये ई है और ये आई है, ये चॉकलेट, और ये आपकी मम्मी ने कर दिए इसके चार हिस्से, ठीक है, दिख रहे हैं आपको चॉकलेट के चार हिस्से। हम ये रेड कलर की चॉकलेट है ये, जिस पर अब मैं ये हाईलाइट कर रही हूँ, और इसके मम्मी ने कर दिए चार हिस्से, और ये हिस्सा आपको मिला, तो ये चार में से कितना मिला, एक मिला, चार में से एक। तो यहाँ तक, अब मैं यहाँ ब्लू कलर से इसको दिखा रही हूँ कि ये जो इतना हिस्सा आपको खाने के लिए मिला, पूरी चॉकलेट के चार भागों में से एक भाग आपको मिला, तो ये एक बटा चार हिस्सा था। तो ये जो निशान है ये एक बटा चार को दर्शाता है, ये एक बटा चार को दर्शाता है। तो हमारे में ई और आई के बीच की दूरी एक बटा चार कहाँ है, एफ बिंदु पर आ जाएगी, ठीक है। इसका आंसर था ई, और ई और आई तक के चार हिस्से करे हैं, तो पहला हिस्सा कहाँ, भाई देखो एक और ढंग से समझ लो, ई से आई तक चार हिस्से करे हैं, चार में से पहला हिस्सा कहाँ बन रहा है, एफ पे बन रहा है, तो वो बिंदु आ जाएगा आपका एफ। कौन सा आ जाएगा, एफ। तो ये अठारहवें पेज के दोनों फिलअप्स आप अपने भर लीजिएगा। आगे बढ़ती हूँ अब मैं, आगे चलते हैं पृष्ठ संख्या उन्नीस पर। अब मुझे बार बार ये थोड़ा बैक ले जाना पड़ेगा आपको समझाने के लिए, ठीक है भाई। कौन सा बिंदु ए और आई के बीच की दूरी के तीन बटा चार पर है? तीन बटा चार का मतलब है ए से आई तक की दूरी को चार भागों में बांट लो, ठीक है। हम चलते हैं पीछे, ए से आई तक की दूरी को चार भागों में बांट लो। तो बेटा देखो एक भाग ये, ठीक है, अब मैं अलग अलग कलर यूज करती हूँ हर एक के लिए। दूसरा भाग ये, फिर मैं एक और कलर यूज करती हूँ, तीसरा भाग ये, और बेटा जी चौथा भाग ये, ठीक है। आपको मेरी बात समझ आ रही है। ए से आई तक के मैंने चार बराबर हिस्से कर लिए, हमें बताना है तीन बटा चार कहाँ है। तो ये पहला हिस्सा चॉकलेट, अगर मैं ए से आई तक एक कंप्लीट चॉकलेट मानूं तो उसके मैंने चार हिस्से कर दिए, नीला, लाल, हरा और पीला। नीला, लाल, हरा और पीला। तो उन चार हिस्सों में ये नीले वाला पहला हिस्सा है तो ये मेरा एक बटा चार है। ये लाल वाला दूसरा हिस्सा है तो ई पर दो बटा चार है। ग्रीन वाला तीसरा हिस्सा है तो ये तीन बटा चार है और येलो वाला चौथा हिस्सा है तो चार बटा चार है। तो तीन बटा चार का किस बिंदु पर आ रहा है? जी बिंदु पर आ रहा है। दिख गया आपको? तीन बटा चार किस बिंदु पर आ रहा है? जी बिंदु पर। तो अब मैं वापस उसी प्रश्न पर जाती हूँ और यहाँ मैं लिख देती हूँ कि बिंदु का नाम है जी। आप कई बच्चे जी ऐसे भी लिखते हैं तो आप ऐसे लिख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। कौन सा बिंदु ए और आई के बीच की दूरी के चार बटा आठ पर है? देखो ये बहुत ही आसान है। चार बटा आठ की जगह अगर मैं इसको काट दूँ, चार एकम चार, चार दूनी आठ, तो ये बन जाएगा एक बटा दो। और एक बटा दो हिस्सा मैं पहले ही निकाल चुकी हूँ जो कि ई बिंदु पर आता है। ठीक है, आगे बढ़ें। सी और डी के बीच की दूरी, सी और डी के बीच की दूरी कुल दूरी का कितना भाग या हिस्सा है? कुल दूरी का कितना भाग या हिस्सा है? तो चलें वापस पीछे जरा एक बार देखो भाई जरा, ये है कुल दूरी। कुल दूरी कितनी है? इसको आठ भागों में बांट लिया हमने, ठीक है, तो आठ मान के चल रहे हैं। कुल दूरी को हमने मान लिया, कुल दूरी है आपकी आठ, कुल दूरी है आठ। कैसे हुई भाई आठ? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। कुल टुकड़े कितने हुए चॉकलेट के? आठ हो गए। ठीक है, ऐसे मान के चलो कि कुल टुकड़े कितने हो गए चॉकलेट के? आठ। और इसने कहा सी और डी के बीच में, तो भैया सी और डी के बीच का हिस्सा इन आठों में से कितना है? एक हिस्सा है। आपको ना इसको कुछ नहीं करना, आपको ए से आई तक एक पूरी चॉकलेट मानना है। इसके आपकी मम्मी ने कर दिए आठ हिस्से, ए से बी तक एक, बी से सी तक दो, सी से डी तक तीन, डी से ई तक चार। ठीक है, समझ आ रही है मेरी बात? तो अब ये पूछता है कि इन आठ हिस्सों में सी और डी के बीच का हिस्सा कितना है? तो एक है, तो ये एक बटा आठ आ जाएगा। इन आठ में से ये एक ही तो भाग हुआ सी और डी के बीच का, तो ये एक बटा आठ आ जाएगा। ठीक है, अब इसको साथ साथ ना भरते रहना। ये आपका तीसरे भाग का उत्तर था जी, इसका उत्तर था ई, और ये आ गया एक बटा आठ। अब आगे चलते हैं, ई और जी के बीच की दूरी, कुल दूरी का कितना भाग है? तो ई और जी के बीच की दूरी देख लो भैया, अब जरा ध्यान से देखना, आ, एक बार मैं इरेज कर रही हूँ। ई और जी, ई से जी तक की दूरी में कितने हिस्से आ गए? दो हिस्से आ गए बेटा, दो हिस्से। एक चॉकलेट का हिस्सा ई, भाई ई से जी तक की चॉकलेट मम्मी ने आपके भाई को दे दी और सी से डी तक की चॉकलेट आपको दे दी, तो आपको साफ दिखाई दे रहा है कि भाई की चॉकलेट दुगनी है, आठ में से दो पीस कब्जा गया वो।
आ रही है मेरी बात समझ में? ई से जी तक, तो ई से एफ तक एक पीस हो गया, एफ से जी तक दो पीस हो गया, तो दो पीस आपके भाई ने कब्जा लिए, तो दो बटा आठ आएगा। ठीक है, दो बटा आठ आएगा। तो ई से जी तक के बीच का जो हिस्सा है वो दो बटा आठ है। तो ये जी था, ये ई था, ये एक बटा आठ था, और ई और जी के बीच की दूरी कुल दूरी का कितना भाग है, तो दो बटा आठ है। इसको काट कर आप एक बटा चार भी कर सकते हो। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि ये प्रश्न आपको समझ आए होंगे, और अगर अभी तक भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर पाए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबा दें, ताकि आगे नाइन्थ क्लास में भी आपको मेरे लेक्चर इसी प्रकार बढ़िया तरीके से मिलते रहें। अपने डाउट्स कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या आठ पर। बिंदु पी किस परिमेय संख्या को दर्शाएगा, मिलान करो। ठीक है, आप ये देखना कि इसके चार भाग हैं और चार ही मिलान करने हैं, तो ध्यान देना ये कैसे सीखना है हमने। अब इसको पहला भाग ले लेते हैं हम। ये देखो, ये जीरो है और ये एक है। मैं वही सिखाऊंगी, एक चॉकलेट, एक चॉकलेट के कितने हिस्से कर दिए मम्मी ने, एक, दो, तीन, चार और पाँच। ये पहला हिस्सा है एक बटा पाँच, यहाँ तक दो हिस्से बनते हैं, पहला और दूसरा। दो बटा पाँच, ये हो जाएगा तीन बटा पाँच, ये हो जाएगा चार बटा पाँच और ये हो जाएगा पाँच बटा पाँच। अब ये कहता है कि P, तो P तो यहाँ है, तो ये किसको दर्शा रहा है, तीन बटा पाँच को, तो इसका मिलान किससे हो जाएगा, तीन बटा पाँच से। क्लियर है, समझ आ रहा है? तो इसका मिलान हो जाएगा तीन बटा पाँच से। अगले पर बढ़ते हैं, दूसरे भाग पर। ये दूसरा भाग है, ये जीरो माइनस एक और ये जीरो है, हम पीछे की तरफ जा रहे हैं, हिस्से हो रहे हैं एक, दो, तीन और चार हिस्से हो रहे हैं। तो ये माइनस एक बटा चार है, चार हिस्सों में से एक। ये माइनस का दो बटा चार है, ये माइनस माइनस ज़रूर लगाना है क्योंकि हम पीछे की तरफ जा रहे हैं, चार बटा चार है। अभी पूछता है पी किसको दर्शा रहा है, तो बेटा जी ये पी आपका यहाँ है, ये किसको दर्शा रहा है, माइनस दो बटा चार को। माइनस दो बटा चार का मतलब दो एकम दो, दो दूनी चार, यानी कि माइनस का एक बटा दो, यानी ये मध्य बिंदु को दर्शा रहा है, तो इसका मिलान हो जाएगा इससे। ठीक है, इतने सवाल करने के बाद तो वैसे ही आ जाए, फर्स्ट का मिलान इससे, सेकंड का इससे, थर्ड देखते हैं भाई, थर्ड फिर जीरो से माइनस एक है, उल्टा जा रहा है, एक दो तीन चार पाँच हिस्से हैं, पाँच में से पी कौन से नंबर पर है, जीरो को तो गिनते नहीं है, ये पूरा एक चॉकलेट, ये पूरी दो दूसरा हिस्सा, और ये पी पे जाके जो ख़त्म हो रहा है वो तीसरा हिस्सा है, तो ये तीन बटा पाँच है, लेकिन पीछे जा रहे हैं तो माइनस का तीन बटा पाँच आ जाएगा, तो इसका मिलान हो गया माइनस तीन बटा पाँच से, और जो बच गया वो चौथा है। वैसे भी आप पड़ताल कर सकते हो, ये पी बिल्कुल आपका बीचों बीच आ रहा है। तो ये आपकी प्रश्न संख्या आठ का आंसर था।
आगे बढ़ती हूँ मैं, प्रश्न संख्या नौ, निम्न परिमेय संख्याओं को संख्या रेखा पर दर्शाओ। आपको परिमेय संख्या दी गई है और आपने उसे संख्या रेखा पर दर्शाना है। पहली है एक बटा पाँच, दूसरी है माइनस तीन बटा पाँच। इसने ये दर्शा के दिखा भी रखा है। एक बटा पाँच है तो जमा का है, तो देखो बेटा यहाँ लेना जीरो, दोनों तरफ लगा देना एरो, बना लेना इसमें अपना, यहाँ ले लेना एक थोड़ा दूर पर, और जीरो से एक तक के पाँच हिस्से कर देना, यानी चार लाइन लगानी है, दो तीन और चार। हिस्से कितने हो रहे हैं? पाँच। आप आसानी से देख सकते हो, एक हिस्सा, दो हिस्सा, तीन हिस्सा, चार हिस्सा और पाँच हिस्सा। हमें देना है पाँच में से एक हिस्सा, यानी एक बटा पाँच। आपने देना है एक बटा पाँच। तो ये ये पहला हिस्सा, ये ये आपका है बेटा जी एक बटा पाँच। तो ये मैंने एक बटा पाँच दिखा दिया संख्या रेखा पे। अब हमने दिखाना है माइनस तीन बटा पाँच, तो ये जीरो है, ये माइनस एक है, इसके भी पाँच हिस्से कर दो, तो यहाँ जगह छोटी पड़ जाएगी, इसलिए मैं इस पर करा रही हूँ जीरो और माइनस एक। इसको मैंने ये दिखा दिया, तो एक दो तीन चार, तो हिस्से हो गए पाँच। ब्लू कलर से दिखाऊँ, ये देखो एक दो तीन चार और पाँच, जीरो से शुरू करना है तो माइनस तीन बटा पाँच, तो ये एक हिस्सा एक बटा पाँच माइनस का, ये दूसरा हिस्सा तो ये पॉइंट हो गया माइनस दो बटा पाँच, ये चॉकलेट का तीसरा हिस्सा तो ये आ जाएगा माइनस का तीन बटा पाँच। तो जब आप संख्या रेखा को दर्शाओगे तो आपने केवल और केवल माइनस तीन बटा पाँच को ही दर्शाना है। तो वो आप कैसे दर्शाओगे, इसको भी छोड़ दो, इसको भी, और यहाँ दर्शाना है माइनस का तीन बटा पाँच। तो ये आपके नौवें प्रश्न का मैंने यहाँ पर आपको जवाब दिया है। अब मैं आगे बढ़ती हूँ प्रश्न संख्या दस और प्रश्न संख्या बीस आपकी। देखिए जल्दी से, दो और पाँच के बीच की पूर्ण संख्याएं लिखो और संख्या रेखा पर दिखाओ। दो और पाँच के बीच में तो क्या आ जाएगा, तीन आ जाएगा और चार आ जाएगा। संख्या रेखा पे दिखानी है तो जीरो से बराबर इससे कर दो, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः। तो अब हमें तीन और चार को दिखाना है, मेरे पास तो अलग अलग कलर है तो मैं दिखा दूंगी। ये तो मेरा तीन हो गया और ये मेरा चार हो गया। ऐसे डॉट लगा के और छोड़ देना है। मैंने डॉट लगाया है, दिख रहा है ना डॉट आपको, ये ब्लैक कलर का डॉट लगाया है मैंने, तो ये तीन और चार हो गया। आगे बढ़ते हैं अभी बी पार्ट पर। तीन और सात के बीच की पूर्ण संख्याएं लिखो। तो तीन और सात के बीच आएगा तीन के बाद चार, फिर पाँच और छः। तो ऐसे यहाँ दर्शा दो, एक दो तीन चार पाँच छः सात। अब चार पाँच और छः को दिखाना है तो चार पे डॉट लगा दो, पाँच पे डॉट लगा दो और छः पे डॉट लगा दो। तो ये आपकी तीन और सात के बीच की पूर्ण संख्याएं हमने संख्या रेखा पर दर्शा दी हैं। आगे बढ़ते हैं सी पर, आगे चलते हैं। सी भाग क्या कहता है, कोई भी दो पूर्ण संख्याएं लिखो। मैंने लिख लिया आठ और ग्यारह। क्या तुम उनके बीच की सारी पूर्ण संख्याएं लिखकर संख्या रेखा पर दिखा सकते हो? हाँ, तो आठ और ग्यारह के बीच की बिल्कुल उसी तरीके से करना है। पूर्ण संख्याएं तो कौन कौन सी हो जाएंगी, नौ और दस हो जाएंगी। और अब इन्हें संख्या रेखा पर दर्शा दो, जीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ठीक है भाई। तो आठ और उसके बीच में ये नौ आ गया, ये दस आ गया, तो ये दोनों संख्याएं हमने यहाँ पर दर्शा दी हैं। आप कोई और उदाहरण लेकर भी इसको कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं बेटा जी, सी प्रश्न का दूसरा भाग आ जाता है। ये हमारा आ, दूसरे का ए भाग, माइनस दो और चार के बीच की पूर्ण संख्याएं लिखें। अब पूर्ण संख्याएं देखो बेटा, ध्यान देना है, पूर्ण संख्याएं होती हैं जीरो एक दो तीन चार पाँच छः, यानी सारी धनात्मक होती हैं। अब ये तो माइनस एक है, ये माइनस दो है, ये माइनस तीन है, समान अंतर पर चलेगा। आप अपनी कार्यपुस्तिका में जब इनको बनाएंगे तो प्रकार पेंसिल से, फूटा पेंसिल से समान दूरी पर बनाएंगे, ठीक है। अब ये कहता है माइनस दो और चार, मैं ले लेती हूँ रेड कलर, तो ये तो हो गया भाई माइनस का दो और ये हो गया चार, इनके बीच की लिखनी है पूर्ण संख्याएं। तो ये तो जीरो से इधर इधर तो पूर्ण संख्याएं होती ही नहीं हैं, तो पहली पूर्ण संख्या होगी जीरो, ये लिख दी मैंने यहाँ, फिर एक, फिर दो और फिर तीन। और उन्हें संख्या रेखा पर दिखाना है तो जीरो पे डॉट लगाया, एक पे लगाया, दो पे लगाया और तीन पे लगाया, चार पे नहीं लगाएंगे। एक बार मैं इस पूरे प्रश्न को जल्दी से सफाई से लिख देती हूँ, जीरो एक दो तीन, ठीक है। और संख्या रेखा पर जब आप इन्हें दर्शाओगे तो एक दो तीन चार पाँच, तो मैं ले लेती हूँ भाई ब्लू कलर, रेड पे ब्लू दिखेगा, एक दो तीन और ये जीरो। तो ये हमने दर्शा दी, बड़े ही आसान आसान प्रश्न है। बी भाग पर चलते, माइनस पाँच और तीन, मैं इसी इसी पे बता देती हूँ, आप नीचे वाली पे फिर कर लेना। ये हो गया माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच। बेटा माइनस पाँच से जीरो तक कोई भी पूर्ण संख्या नहीं है, तो पूर्ण संख्याएं जीरो से शुरू होती है, तो जीरो आएगा, एक आएगा और दो आएगा। तीन के बीच की तो तीन नहीं लेना होता, और जीरो एक और दो को संख्या रेखा पर दिखा दो, तो ये जीरो दिखा दिया, ये एक दिखा दिया और ये हमने दो दिखा दिया। तो ये आपके दूसरे का बी पार्ट हो जाता है। अब हम चलते हैं दूसरे का सी पार्ट। कोई भी दो पूर्णांक संख्याएं लिखो, पूर्णांक ऋणात्मक भी होती है और धनात्मक धनात्मक भी, भी होती है। तो पूर्णांक मैंने एक माइनस तीन ले लिया और एक चार ले लिया। क्या तुम उनके बीच की सारी पूर्ण संख्याएं लेकर संख्या रेखा पर दिखा सकते हो? तो हाँ, उनके बीच में आ जाएगा जीरो आ जाएगा, एक आ जाएगा, दो आ जाएगा, तीन आ जाएगा। संख्या रेखा पर आप दिखा देना इसको। इससे तुम किस निष्कर्ष पर पहुंचते हो? तो हम इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि पूर्ण संख्याओं, पूर्णांकों के बीच की सभी परिमेय संख्याएं संख्या रेखा पर दर्शाई जा सकती हैं। तो हम लिखेंगे पूर्णांकों के बीच की, बल्कि लिखो दो पूर्णांकों के बीच की सारी पूर्ण संख्याएं, वो संख्याएं हैं जरा उसको लिख लेना अच्छे से, संख्या रेखा पर दर्शाई जा सकती हैं, संख्या रेखा पर दर्शाई जा सकती है। ठीक है भाई, इसको नोट कर लेना, पोज करके आगे बढ़ते हैं। क्या दो परिमेय संख्याओं के बीच निश्चित परिमेय संख्याएं होगी? चलो करके देखें। तो ये तो था पूर्ण संख्या का। <clears throat> अब हम आगे बढ़ते हैं फटाफट से। पृष्ठ संख्या आ जाती है हमारी 21, गतिविधि नंबर दो। ठीक है, ध्यान से देखना। ये क्या कहता है कि रोहन और रोशन ने एक बटा आठ और सात बटा आठ के बीच की परिमेय संख्याएं लिखने की कोशिश की। आप ये देखो बेटा, ये जीरो है, ये एक है, मैंने इसके आठ हिस्से करे तो सात डंडे लगाऊंगी, दो। भाई मम्मी ने ये चॉकलेट है भैया, तुम ये मान लो, मैं बार बार चॉकलेट का नाम इसलिए लेती हूँ कि बच्चों को बड़ी पसंद होती है। यहाँ से यहाँ तक आपकी चॉकलेट है और मम्मी ने इसके आठ टुकड़े करने हैं इस चॉकलेट के। तो चक्कू कितनी बार चलाएगी? चक्कू कितनी बार चलाएगी? सात बार। तो चलिए हम भी ज़रा सात बार चक्कू चलाते हैं। तीन, चार, पाँच, छः, सात, हो गया। ये बराबर है, बराबर मान के चलना है अब आपने इसको। तो ये तो हो गया आपका एक बटा आठ और ये आपका हो गया सात बटे आठ। इनके बीच की पूर्ण परिमेय संख्याएं तो ये आ जाएंगी दो बटा आठ, तीन बटा आठ, चार बटा आठ, पाँच बटा आठ और छः बटा आठ। ये संख्याएं इन दोनों के बीच आ जाएंगी। तो यही ये कह रहा है किताब वाला कि ये तो बड़ी आसान है लिखनी, ठीक है। लेकिन ये तो रोहन ने लिखा, लेकिन रोशन ने क्या किया, देखें ज़रा, रोशन ने क्या किया, उसने इस तरीके से नहीं निकाली। उसने क्या किया कि जो एक बटा आठ था उसका रूप बदल दिया, उसकी तुल्य भिन्न लिख दी। उसने क्या किया, एक को भी दस से गुणा कर दिया और आठ को भी, क्योंकि कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, अभी दस से दस कट के एक बटा आठ रह जाएगा। तो एक को दस से गुणा करा तो ऊपर दस आ गया, आठ को दस से गुणा करा दस, यानी एक बटा आठ की जगह दस बटे अस्सी आ गया, ठीक है। और सात बटे आठ की जगह सत्तर बटे अस्सी आ गया। और फिर उसने क्या कहा कि दस बटे अस्सी और सत्तर बटे अस्सी के बीच में से उसने कोई आठ संख्याएं लिख दी, कोई ग्यारह बटे अस्सी, बारह बटे अस्सी, तेरह बटे अस्सी, चौदह बटे अस्सी। तो क्या रोहन गलत है? नहीं, रोहन भी गलत नहीं है, रोहन के लिखने का तरीका भी सही है। इसी बात को ये आगे उठा रहा है। क्या तुम्हें लगता है रोशन और रोहन में कौन सही है? तो आप यहाँ लिख दो, दोनों सही हैं। ठीक है, आगे बढ़ें। क्या तुम एक बटा आठ और सात बटे आठ को एक हज़ार बटे आठ हज़ार और सात हज़ार बटे आठ हज़ार लिखते हुए अन्य परिमेय संख्याएं लिख सकते हो? बिल्कुल लिख सकते हैं। क्या करना है, अंश में जो एक हज़ार है ना इसको बढ़ाते चले जाओ, इसकी जगह लिख दो एक हज़ार एक बटे आठ हज़ार, एक हज़ार दो, जीरो है भैया, बटे आठ हज़ार, फिर लिख दो एक हज़ार तीन बटे आठ हज़ार, फिर लिख दो एक हज़ार चार बटे आठ हज़ार, और ऐसी मैं कितनी लिख सकती हूँ, मैं सात हज़ार तक जा सकती हूँ। इसका मतलब ये तो बहुत सारी हो जाएंगी। ऊपर रोहन ने तो पांच ही संख्याएं दिखाई थी, रोशन ने, और रोहन ने भी कुछ दिखाई थी, और ये हम जो कर रहे हैं ना भैया ये तो बहुत अनंत हैं। ठीक है, तो अब आगे ये बच्चा क्या कह रहा है इसको पढ़ो, ये फिल कर लेना कि अरे इस तरह तो कोई भी दो परिमेय संख्याओं के बीच हम अनिश्चित परिमेय संख्याएं लिख सकते हैं, यानी बहुत सारी। तो क्या कंक्लूजन निकलता है इस गतिविधि का कि अगर आपको कोई भी दो परिमेय संख्याएं दे दी जाएं तो उनके बीच में अनंत परिमेय संख्याएं आ जाएंगी। आगे बढ़ूं मैं? हाँ, इस ऊपर वाले प्रश्न में दो बटा आठ और सात बटा आठ के हर समान थे, हर देखो नीचे भी आठ था यहाँ भी आठ था, इसलिए इनके बीच संख्याएं आसानी से लिख सकते हैं। आओ अब हम तीन बटे चार और ग्यारह बटा छः के बीच की परिमेय संख्याएं लिखें। तो हम भी लिखते हैं भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। और ये आपकी workbook का लास्ट पेज है। पहली संख्या तीन बटे चार, दूसरी है ग्यारह बटे छः। रोशन ने क्या किया, तीन बटे चार था ना, देखो तुल्य भिन्न आप सातवीं कक्षा में सीख चुके हो, किसी भी भिन्न के अंश और हर को समान संख्या से गुणा कर दो तो वो तुल्य भिन्न बन जाती है। तो रोशन ने क्या किया भैया कि रोशन ने तीन बटा चार था, ऊपर भी तीन से गुणा कर दिया नीचे भी, तो तीन तिया नौ बटे बारह हो गया। फिर उसने ग्यारह बटा छः को क्या किया कि ऊपर भी दो से गुणा कर दिया नीचे भी, तो ये हो गया बाईस बटे बारह। रोशन कर क्या रहा है, ध्यान से देखो, हर समान कर दिए। देखो यहाँ लिखा हुआ है, नीचे चार था तीन से गुणा करके बारह बन गया, नीचे छः था दो से गुणा करके बारह बन गया। जो हमारी पहली संख्या थी तीन बटे चार उसका तुल्य भिन्न हो गया नौ बटे बारह। जो दूसरी संख्या थी ग्यारह बटे छः उसकी तुल्य भिन्न हो गई बाईस बटे बारह। अब ये कहता तुम आगे करो, आगे क्या करना है, आगे हमें इनके बीच की परिमेय संख्या लिखनी है, तो लिख दो नौ से आगे बढ़ो दस बटे बारह, फिर लिखो ग्यारह बटे बारह, फिर लिखो बारह बटे बारह, फिर लिखो तेरह बटे बारह, चौदह बटे बारह, पंद्रह बटे बारह, सोलह बटे बारह, सत्रह बटे बारह, अठारह बटे बारह, उन्नीस बटे बारह, बीस बटे बारह और इक्कीस बटे बारह तक आप सारी की सारी संख्याएं लिख दीजिएगा। ठीक है भाई, आगे बढ़ूं।
आगे बढ़ते हैं, इसका चौथा भाग कहता है कि इसी प्रकार आप भी दो बटा सात और तीन बटा पाँच के बीच परिमेय संख्या लिखो। देखो सात और पाँच का लघुत्तम कितना होता है, पैंतीस, तो पैंतीस बनाना है हर में, तो आप क्या करो कि इसको ऊपर भी पाँच से गुणा कर दो और नीचे भी पाँच से, तो ये तो बन जाएगा दस बटे पैंतीस, ठीक है। और दूसरी संख्या है तीन बटे पाँच, तो तीन बटे पाँच को ऊपर भी सात से गुणा कर दो और नीचे भी सात से, तो ये बन जाएगा बेटा जी इक्कीस बटा पैंतीस, ठीक है। हमारी पहली संख्या बन गई दस बटा पैंतीस, दूसरी संख्या बन जाती है हमारी इक्कीस बटा पैंतीस। अब हमें इनके बीच की परिमेय संख्याएं निकालनी हैं, तो वो बन जाएंगी ग्यारह बटे पैंतीस, बारह बटे पैंतीस, पैंतीस है भैया, तेरह बटे पैंतीस, चौदह बटे पैंतीस, पंद्रह बटे पैंतीस, सोलह बटे सत्रह बटे पैंतीस, अठारह बटे पैंतीस से लेकर इक्कीस बटे पैंतीस तक की आपने सारी संख्याएं यहाँ पर लिख देनी है, ठीक है भाई। कोई भी डाउट हो बेटा कमेंट बॉक्स में लिखो, व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करो, अपने डाउट्स मुझसे शेयर करो। तो ये लास्ट प्रश्न है, नीचे दी गई संख्याओं के बीच की संख्या लिखो और संख्या रेखा पर दर्शाओ। तो बीच की निकालने का बहुत आसान तरीका है, जब दो संख्याओं के बीच की एक ही संख्या लिखनी हो तो दोनों को जोड़ के आधा कर दो। तो इसने क्या किया, दो जमा चार बटा दो छः, छः बटा दो करा तो तीन आ गया। तो ये देखो ये दो था, ये चार था, तो इनके बीच में ये तीन आ गया, ये तो इसने कर रखा है। आगे अब हम बढ़ते हैं तीन और सात, तो हम इनके बीच की संख्या निकालनी है तो हम क्या करेंगे, तीन जमा सात बटे दो यानी दस बटे दो यानी कि पाँच। अब इस पाँच को दिखाना है तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये तो तीन है, ये सात है और इनके बीच की जो संख्या है वो हमारी है ये पाँच, ये है पाँच इनके बीच में। हो गया। आगे बढ़ते हैं, माइनस तीन कोमा तीन, तो ये बन जाएगा माइनस तीन जमा तीन बटे दो। माइनस तीन में तीन जोड़ोगे जीरो आएगा, जीरो बटे दो जीरो, तो ये माइनस एक माइनस दो, ये तो माइनस तीन है, प्लस एक प्लस दो, ये प्लस तीन है और इनके बीचों बीच आ गया जीरो। इतने आसान सवाल हैं। ये तीनों भाग आप नोट कर लो, मैं डिलीट कर रही हूँ। अब हम चौथे भाग पर आ जाते हैं, एक बटा तीन और दो बटा तीन, एक बटा तीन और दो बटा तीन। तो देखो भाई, पहले तो इन दोनों को जोड़ लेते हैं, हम जोड़ लेते हैं एक बटा तीन और दो बटा तीन को, ये बनेगा तीन बटे तीन यानी कि एक, और अब इसके बटे में दो और लगाना था तो यहाँ दो और लगेगा तो ये आएगा एक बटा दो। अब इसके लिए आप क्या करो, ये एक ले लो यहाँ, एक दो तीन इससे कर लो इसके, तो ये तो है एक बटा तीन, ठीक है, और ये है आपका दो बटा तीन और इनके बिल्कुल बीचों बीच ये आपका यहाँ आ जाएगा एक बटा दो, ठीक है। तो ये आप अपना कर लीजिएगा। अब ये कहता है कुछ अन्य संख्याएं लेकर खुद देखें, तो एक दो और ले देती हूँ अब मैं फटाफट से आपके लिए यहाँ पर संख्याएं। मान लीजिए मैं ले लेती हूँ चार और छः, तो इनका मध्य बिंदु निकालने के लिए, इनके बीच की संख्या निकालने के लिए मैं लूँगी चार जमा छः बटे दो, यानी कि एक मिनट भाई, चार जमा छः बटे दो, एक मैंने चार लिया एक छः लिया, इनके बीच की संख्या हो गई चार जमा छः बटे दो यानी दस बटे दो यानी पाँच। अब आप पाँच को संख्या रेखा पर दर्शा देना। तो इस तरह के आप दो चार उदाहरण स्वयं भी ले सकते हो। तो इसी के साथ आपका अध्याय एक चैप्टर वन की पूरी कार्यपुस्तिका का हल मैंने यहाँ करा दिया है। और अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें बेटा जी, और मेरे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करें, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कमेंट एंड शेयर ज़रूर करें। सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लें। Thank you.